एक डेढ़ महीने में आपका बीएमएस स्टडीज़ शुरू होने वाली है और अब आप कॉलेज में एंटर करने वाले हैं। बहुत सारे डाउट्स रहते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स रहती है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने भी वाली हैं। जो एक पड़ाव है कि कॉलेज में एडमिशन लेना है वो तो अब पार हो गया है, आपको या तो कॉलेज मिल गया है या अब मिलने वाला है और उसके बाद आप कॉलेज में एंटर हो जाएंगे। तो आज इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि जैसे ही आप कॉलेज में आएंगे किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है और किस चीज़ के लिए आपको पहले से प्रिपेयर रहना है ताकि आप बीएमएस फील्ड में बहुत अच्छा कर सकें। Hello everyone, welcome to Tulsi Ayurveda. I am doctor Ankit Agarwal. आज हम बात करेंगे कि आपकी जो बीएमएस जर्नी है वो कैसे आपको अच्छे से फुलफिल करनी है और कैसे आपको करना है। फ़र्स्ट ईयर में जब आप आएंगे, अब जो है एनसीआईएसएम के काफ़ी सारे रूल्स चेंज हो चुके हैं, सिलेबस चेंज हो चुका है, स्टडी पैटर्न भी चेंज हो चुका है। पहले ईयर सिस्टम था, फिर उसके बाद प्रॉफ सिस्टम आया है। बहुत पहले भी प्रॉफ सिस्टम होता था और अब वापस से प्रॉफ सिस्टम आ गया है। तो ये डेढ़ साल का प्रॉफ होने वाला है और इसके अंदर बहुत सारे चेंजेस हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट्स भी ऐड ऑन हुए हैं, कुछ रिसर्च वर्क से रिलेटेड भी टॉपिक्स आए हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपके थ्री मंथ्स में एग्जाम है, करिकुलम टेस्ट है, वो चीज़ें स्टार्ट हुई जिसकी वजह से आपको स्टडीज़ में हेल्पफुल होने वाला है। बट प्रॉब्लम सिर्फ ये नहीं आती, ये चीज़ तो आपको कॉलेज में जब आप जाएंगे कॉलेज के अंदर वही चीज़ आपको पैटर्न पता चल जाता है। जो चीज़ आपको एक्चुअली में दिखती नहीं है या पता नहीं होती या वो लोग बता नहीं पाते जो एक्चुअली बीएमएस फील्ड से नहीं है। बहुत लोग हैं जो अभी बैठे हैं आपका एडमिशन बीएमएस में कराने पर उन्हें खुद नहीं पता बीएमएस एक्चुअली है क्या। तो वो फेज़ जो मैंने अपनी लाइफ में जिया है, जो एक फेज़ होता है कि जब आप बीएमएस करते हो और जब आप एंटर होते हैं तो क्या क्या डाउट्स आते हैं, और अगर आपको कुछ डाउट्स ऐसे होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में भी डाल सकते हैं, हम उसको भी नेक्स्ट वीडियो में देंगे। पहला डाउट तो ये आता है कि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो सिर्फ ये सोच कर आए हैं कि बीएमएस में फ़र्स्ट ईयर में एडमिशन लेते हैं, अगले साल फिर देखेंगे, एक बार एग्जाम देना है, ड्रॉप करना है, जो भी करना है। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि अगर आपने अभी तक बीएमएस को एक्सेप्ट नहीं किया है तो ये बात मान लीजिएगा कि आप प्रॉपरली बीएमएस नहीं कर सकते। और अगर आपने अपना फ़र्स्ट ईयर यही सोचते हुए वेस्ट कर दिया कि आप अगले साल फिर से एग्जाम देंगे, फिर ट्राई करेंगे, ऑलरेडी तीन चार साल ड्रॉप कर चुके हैं, तो कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि ये सॉल्यूशन नहीं है। सेकेंड डाउट ये आता है कि बीएमएस के अंदर संस्कृत सब्जेक्ट होता है और संस्कृत हम पढ़ नहीं सकते, संस्कृत हम करेंगे कैसे? पहले ईयर में ही आपका संस्कृत सब्जेक्ट आता है। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर संस्कृत में बैक आती है तो ईयर बैक भी आती है, ये डर भी हमेशा बना रहता है। तो संस्कृत जो सब्जेक्ट आता है, आप सब ने या तो एट्थ तक पढ़ी है, टेंथ तक पढ़ी है, बहुत कम ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिन्होंने संस्कृत टेंथ तक भी पढ़ी होगी, वरना एट्थ तक ही सबने संस्कृत पढ़ी हुई है, अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं या आईसीएसई बोर्ड से हैं। अब संस्कृत के अंदर क्या है कि आपको बेसिक संस्कृत पढ़ाया जाएगा, एग्जाम भी होगा, तो ऐसा कोई डरने वाली बात नहीं है। आपके पास पूरे डेढ़ साल होंगे, उसके एग्जाम्स भी होंगे, टीचर्स भी होंगे, तो संस्कृत से आपको सब्जेक्ट से डरने की जरूरत नहीं है।
कॉलेज के अंदर जो स्टडीज होंगी ना, वो कॉलेज के अंदर स्टडीज सबके लिए सेम होगी। डिफरेंस कहाँ आएगा कि आप अपने सीनियर्स से मिलेंगे। जब आप अपने सीनियर्स से मिलेंगे, आपके सीनियर्स आपको गाइड करेंगे कैसे पढ़ना है, क्या तरीका है, कैसे आपको स्टडीज को मैनेज करना है। क्योंकि आप जब वहाँ आएंगे, कॉलेज में आएंगे, चाहे आप हॉस्टल में रह रहे हैं या बाहर रह रहे हैं, आपको मल्टीपल प्रॉब्लम्स आने वाली हैं और वो प्रॉब्लम्स आपके सीनियर्स ऑलरेडी फेस कर चुके हैं। तो आपके सीनियर्स आपको एक सही गाइडेंस देंगे, आपको एक रास्ता बताएंगे कि एक्चुअली इन प्रॉब्लम्स को टैकल करना कैसे है। क्योंकि अगर आप ये टैकल नहीं करेंगे और आप इन प्रॉब्लम्स में फंसे रहेंगे तो स्टडीज पे ध्यान नहीं दे पाएंगे। और उसके साथ आपको ये मैनेज करना भी सीखना है कि कैसे आपको स्टडीज और क्लिनिकल नॉलेज और कॉलेज को कैसे मैनेज करना है। बहुत सारे आपके एसएसपी सीनियर्स मिलेंगे जो इंटर्नशिप में होंगे, जो क्लिनिकल प्रैक्टिस में कहीं ना कहीं सीखने जाते होंगे, तो उनके साथ कनेक्ट होइए, उनसे सीखिए, उनके पास जाइए। यहाँ पे आपको अगर मेडिकल फील्ड में शाइन करना है तो आपको अपना ईगो घर पे छोड़ के आना होगा। अगर आप यही ईगो के साथ आएंगे कि देख लेंगे जो होगा, देखा जाएगा, पढ़ाई करनी है, ये कौन, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं आपका जो भी सीनियर है, आपको ये बात समझनी है कि वो आपसे एक साल ज्यादा एक्सपीरियंस है। अगर आप उनके एक्सपीरियंस का फायदा नहीं ले सकते तो आप अपनी पूरी लाइफ में भी मेडिकल फील्ड में काम नहीं कर सकते, क्योंकि आप सब चीज खुद से समझ के सीख के नहीं कर सकते। आपको हमेशा एक गाइडेंस चाहिए होगी, तो वहां पे आपको सीनियर्स के साथ कनेक्ट रहना जरूरी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन होगा, रैगिंग बिल्कुल अलाउड नहीं है ना। अब रैगिंग होती है ना किसी भी सीनियर के पास, अब जितना भी वर्कलोड है उतना टाइम है किसी के पास कि आपकी रैगिंग हो, बट हाँ एक जनरल इंट्रोडक्शन होता है, जनरल इंटरेक्शन होता है, तो आपको भी उसको जॉयफुली लेना चाहिए और एंजॉय करना चाहिए। चीजें ज्यादा हो तो डेफिनेटली आप अपने मैनेजमेंट से उसमें बात कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि आप बीएमएस में आ गए हैं, ये बेसिक सी चीजें आपने फॉलो कर लिए हैं, बुक्स ले ली है, पढ़ाई शुरू कर ली है, सब चीज मैनेज कर ली है, बट अब आप आगे क्लिनिकली Ayurveda को समझेंगे कैसे, सीखेंगे कैसे, क्या चीज कर सकते हैं जो आपको साइड बाय साइड, जो आपने अपनी स्टडीज करे पर साइड बाय साइड आपको कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आपको हेल्प कर सकती हैं ग्रो करने में। तो अगर अब आप कॉलेज लाइफ में अब आगे ये देखना चाहते हैं कि कैसे आपको सीखना है, कैसे ग्रो करना है, साइड बाय साइड आप नॉलेज गेन कर सकते हैं और कैसे अपने आप को एक अच्छा बीएमएस डॉक्टर बना सकते हैं, तो उसके लिए Tulsi Ayurveda पे हम Instagram और यूट्यूब पे ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं। Instagram पे हम बेसिकली जो भी Ayurveda में ट्रीटमेंट रहते हैं, जो मैं Ayurveda और पंचकर्मा प्रैक्टिस करता हूँ, उससे रिलेटेड वीडियोस आपको मिलती हैं, इंफॉर्मेशनल केस स्टडीज मिलती हैं, टेस्टिमोनियल्स मिलते हैं, ताकि आपको ये पता चले कि Ayurveda में एक्चुअली काम होता कैसे है, रिजल्ट्स कैसे आते हैं, वर्क कैसे होता है, क्या कॉन्सेप्ट्स होते हैं। सबसे पहले तो आपको Tulsi Ayurveda Instagram चैनल को आपको फॉलो करना है और जो नोटिफिकेशन आइकन है उसको भी आपको ऑन करना है, ताकि आपको सारे जितने भी हमारे पोस्ट आएंगे, रील्स आएंगे, वो आप फॉलो कर सकते हैं। उसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज अभी मैंने एक ब्रॉडकास्ट चैनल स्टार्ट किया है Instagram पे, जिसको मैं कोर लेवल पे हम ग्लोबल कम्युनिटी बना रहे हैं। उस ग्लोबल कम्युनिटी के अंदर आप देश दुनिया से, सिर्फ इंडिया में नहीं, इंडिया के बाहर के भी काफ़ी सारे लोगों से कनेक्ट होंगे, जहां पे हम केस स्टडीज़ को डिस्कस करेंगे। कोई भी क्वेरी हम उसमें डालेंगे, उसको डिस्कस करेंगे और हम वीकली एक केस स्टडीज़ डाल के उसके ऊपर डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि हर चीज़ से रिलेटेड आप सीख सकें, अपनी नॉलेज गेन कर सकें और इस कम्युनिटी का, इस ग्लोबल कम्युनिटी का पार्ट बनना चाहते हैं, तो आप Instagram चैनल को फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद आप ब्रॉडकास्ट चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो मेरे Instagram चैनल को फॉलो कर चुके हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए। बहुत जल्द हम सभी लोग एक अप-, आपके स्टेट में आके मिलेंगे, एक मीटअप रखेंगे। जो लोग उत्तराखंड में हैं उनमें, उनसे तो हम बहुत जल्दी मिलने वाले हैं, क्योंकि हम यहाँ उत्तराखंड में बेस्ड हैं। तो आप जब भी यहाँ पे एडमिशन लेंगे हम बहुत जल्दी आपसे मिलेंगे और बाकी स्टेट्स में भी हम बहुत जल्दी मीटअप रखने वाले हैं, ताकि हम सब जुड़ के एक ऐसी कम्युनिटी बनाएं, एक ऐसा पावरफुल प्लेटफॉर्म बनाएं कि आप सबको हमेशा Ayurveda में कॉन्फिडेंस भी मिलता रहे और बहुत सारा सीखने को भी मिले। और वहां पे एक्टिव रह के आप ये सारी चीजें देख सकते हैं, सीख सकते हैं। जो भी क्वेरी है मैं बीच-बीच में क्यू एंड ए भी डालता रहता हूँ, आप अपनी क्वेरी भी वहां डाल सकते हैं। बट जरूरी ये है कि अब जब आप बीएमएस में आ रहे हैं आपको सीरियस रहना अब जरूरी है। नॉट जस्ट कि आपको सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई करनी है, आपको सारी चीजें बैलेंस करके चलना है, अपनी लाइफ को भी, पढ़ाई को भी बैलेंस करना है, बट अपनी पढ़ाई जो आप कर रहे हैं, जितना भी आप अपने एजुकेशन में टाइम दे रहे हैं उसको एस्टीम्ड लेवल पे देना है, ताकि आप उससे अपनी नॉलेज गेन कर सकें। बाकी जितने भी, अ, स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं जो बीएमएस में अब एडमिशन ले चुके हैं या ऑलरेडी पार्ट हैं बीएमएस का, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आप किस कॉलेज से हैं, और अगर आपने मेरे Instagram चैनल को भी फॉलो कर लिया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। And, uh, wish you all the best for your future journey. और मैं हमेशा कोशिश करूंगा आपको Ayurveda में, बीएमएस में एक अच्छा एक्सेल फ्यूचर देने के लिए। Thank you.